मैं शेयर करने जा रही हूँ समोसा चाट और इस चाट के साथ मैं बहुत सारी ऐसे टिप्स दूँगी जिससे आप बहुत ही tasty samosa chaat बना सकते हो। यहाँ पे मैंने मटर लिया है। मटर को मैंने आठ घंटे तक भिगो के रखा था। उसके बाद इसे मैंने कुकर में डाला है अच्छे से धो के और उसके बाद मैंने डेढ़ से दो इंच ऊपर तक पानी डाला है। उसके बाद इसमें डाला है थोड़ा सा नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे मैंने बस एक चुटकी भर मीठा सोडा का इस्तेमाल करा है और इसकी गैस की फ्लेम को स्लो करके और चार सीटी आने के, आने तक वेट करूँगी। चार सीटी में बहुत अच्छे से पक जाती है। उसके बाद मैंने ली है बॉयल आलू और मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और उसमें डाला है थोड़ा सा तेल, काली मिर्च, जीरा, धनिया, खड़ी धनिया और लाल मिर्च के मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं, थोड़ी सी सौंफ और यहाँ पे मैंने हींग डाला है और इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और जो आलू बॉयल मैंने लिया था उसको हल्का हल्का क्रश कर दिया। आप देख सकते हो मैंने कितना इसे तोड़ा है और इसके बाद इसे मिक्स करूँगी। जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसके बाद मैं इसमें डालूँगी अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट, जिसे मैंने फ्रेश तैयार करा है और इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसे एक मिनट तक चलाना है और उसके बाद इसमें डालनी है हल्दी, नमक और इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर
यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम रखनी है और जब भी कोई भी चीज़ डालें।
डालें जैसे मिर्ची अदरक मैंने डाली तो उसे मैंने मिक्स करा। फिर उसके बाद मैंने नमक हल्दी डाली है तो उसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इससे आलू की सिकाई बहुत अच्छे से हो जाती है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और चिली पाउडर। यहाँ पे चिली फ्लेक्स और चिली पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा आमचूर, थोड़ा सा चाट मसाला, गरम मसाला और थोड़ी सी धनिया। और इसके बाद मैं इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब ये मसाला रेडी हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ी देर ठंडा करने के लिए छोड़ दूँगी। यहाँ पे आप इसे टेस्ट कर सकते हो। अगर आपको लगे कि तीखा कम है तो इसमें वापस मिर्ची डाल सकते हो। इसके बाद मैंने लिया है मैदा। यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम मैदा लिया है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी क्रश करके अजवाइन और थोड़ा सा तेल और इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद यहाँ पे आटे को हल्का गुनगुना पानी से लगाना है, जिससे बहुत अच्छी क्रंच समोसे में आएगी और समोसे बहुत ही अच्छे बनेंगे। अब इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका एक थोड़ा हार्ड डो लगाऊँगी। यहाँ पे समोसे का आटा थोड़ा सा हार्ड लगाना है ताकि समोसे भरने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं आए और समोसे बहुत अच्छे बने। समोसे का आटा अगर आप ढीला लगाते हो तो समोसे भरने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है और अच्छे से इसकी पैकिंग नहीं हो पाती है। अब ये हमारा आटा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो मैंने आटा थोड़ा हार्ड ही लगाया है और इसे 10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी। अब मैं चाट में डालने के लिए प्याज का मसाला बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने प्याज लिया है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिए हैं। इसके बाद इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी लेमन जूस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैंने समोसे के लिए इसकी रोटी बना रही हूँ। यहाँ पे समोसे के रोटी थोड़ी लंबी शेप में बनानी है। आप देख सकते हो मैं इसे कैसे बेल रही हूँ। और इसके बाद इसके जहाँ पर से हाफ़ कट करा है वहाँ पे थोड़ा सा पानी लगाया और इसे फोल्ड कर रही हूँ। और इसे थोड़ा प्रेस करना बहुत ज़रूरी है ताकि समोसे खुले नहीं। और इसमें मैं मसाले डालूँगी और इसके ऊपर भी पानी लगाऊँगी और इसे पैक करूँगी। आप देख सकते हो मैं इसे कैसे पैक कर रही हूँ। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में मैंने तेल यहाँ पे मैंने पहले ही बहुत तेज़ गरम कर लिया था और उसके बाद अब मैंने यहाँ पे तेल को मीडियम गरम कर लिया है और उसके बाद मैं इसमें समोसे डाल रही हूँ। यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम गरम तेल में ही समोसे को डालना है ताकि ये बहुत अच्छे से बाज़ार से भी ज़्यादा tasty समोसे बने। और इसके बाद मैं इसे पलट पलट के और ब्राउन होने तक सेकूँगी। आप देख सकते हो मैं इसे कैसे तल रही हूँ। अब ये समोसे रेडी हैं। अब मैं इसकी प्लेटिंग करूँगी। आज मैंने पत्तल वाले कटोरी में इसकी प्लेटिंग करी है। यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। बाउल में मैंने समोसा डाला है और समोसे के ऊपर से मैंने छोला डाला है। चार सीटी में आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे छोले बन चुके हैं। इसके बाद मैं इसके ऊपर डालूँगी हरी चटनी, इमली की चटनी। इमली की चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर डली हुई है। इसके ऊपर से मैं डालूँगी प्याज, थोड़ा सा चाट मसाला और अब ये खाने के लिए रेडी है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को फॉलो और Subscribe ज़रूर करें।